नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to the most comprehensive and to the point lecture series on mapping. दोस्तों, इसके प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में भी हम लोगों ने डिफरेंट रिवर सिस्टम्स को डिस्कस किया है, जैसे Indus रिवर सिस्टम, जैसे गंगा रिवर सिस्टम। इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम बात करने वाले हैं नॉर्थ ईस्ट की बहुत इंपॉर्टेंट रिवर्स के बारे में। मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा BRAHMAPUTRA RIVER के बारे में और साथ ही BRAHMAPUTRA RIVER की सारी ट्रिब्यूटरीज जो भी इंपॉर्टेंट है। देखिए, हम सारी चीजें ना पढ़ेंगे और ना हम याद रख सकते हैं, तो हम उन सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करने की कोशिश करेंगे जो भी एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। और साथ ही इस मैप को अगर आप डाउनलोड करना चाहो तो टेलीग्राम से इसकी PDF Download कर सकते हो और उस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप बार-बार रिवीजन कर सकते हो। चलिए मैं लेके चलता हूं आपको, लेक्चर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखने की कोशिश करें तो यहां पे मेंशन है आंगसी ग्लेशियर। अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो ये इस आंगसी ग्लेशियर से ही हमारी BRAHMAPUTRA RIVER का ओरिजिनेट होता है। या फिर आप ऐसा भी समझ सकते हो, ये जो आंगसी ग्लेशियर है ये Chemayungdung glacier का ही पार्ट है। इसी कारण से Chemayungdung glacier ही ओरिजिनेट पॉइंट माना जाता है BRAHMAPUTRA RIVER का। उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे हो। तो मानसरोवर इन Tibet से निकल के, या फिर आंगशी ग्लेशियर से निकल के, या फिर Chemayungdung glacier से निकल के BRAHMAPUTRA RIVER जो है वो फ्लो होती है और फाइनली बे ऑफ बंगाल में जाके गिर जाती है। ये तो आपने चीजें समझ ली। अब ये जो BRAHMAPUTRA RIVER है ये कौन-कौन सी कंट्रीज से पास होती है? ऑफ कोर्स सबसे पहले Tibet, उसके बाद में इंडिया, इंडिया में अरुणाचल प्रदेश और असम, उसके बाद में एंटर होती है बांग्लादेश और फिर चली जाती है बे ऑफ बंगाल में। इसी के साथ साथ BRAHMAPUTRA RIVER को यारलुंग सैंगपो रिवर कहा जाता है Tibet में। ये क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यारलुंग सैंगपो रिवर इन Tibet. इसी के बाद में दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे ये भी पूछा जाता है कई बार कि बांग्लादेश में एंटर करने के बाद में BRAHMAPUTRA RIVER, जिसको जमुना रिवर कहा जाता है, उसको कौन सी रिवर ज्वाइन करती है? तो उसको गंगा रिवर ज्वाइन करती है। क्लियर? तो बांग्लादेश ही वो कंट्री है जहां पे BRAHMAPUTRA RIVER और गंगा रिवर आके मिलती हैं। अब आपको ध्यान ये रखना है कि गंगा नदी को बांग्लादेश में गंगा रिवर नहीं बोलते हैं, बांग्लादेश में गंगा रिवर को बोला जाता है पद्मा रिवर। इसका मतलब आप ध्यान रखोगे आज के बाद कि बांग्लादेश में गंगा रिवर जिसको पद्मा रिवर बोला जाता है और BRAHMAPUTRA RIVER जिसको जमुना रिवर बोला जाता है, तो जमुना और पद्मा आके मिलते हैं और finally Brahmaputra Bay of Bengal में जाके गिरती है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप अच्छे से ध्यान रख पाओगे कि कैसे BRAHMAPUTRA और गंगा नदी मिलते हैं बांग्लादेश में by the name Jamuna and Padma river.
इसके बाद हो सकता है आपसे ये पूछ लिया जाए कि BRAHMAPUTRA RIVER का जो बेसिन है, क्लियर, बेसिन एक अलग चीज होती है, हम जानते हैं बेसिन ऐसी चीज होती है जैसे मान लो ये बेसिन है जो हमारा वॉश बेसिन होता है घरों में, तो उसमें क्या होता है, बहुत सारी जगहों से उसमें पानी आता है, राइट। तो वैसे ही रिवर का भी एक बेसिन होता है। रिवर का बेसिन हमेशा उसके कोर्स से बहुत बड़ा होता है। जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो it spread to various countries, जैसे तिब्बत, भूटान, बांग्लादेश एंड इंडिया। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसके बाद हम लोग ये देख ही चुके हैं कि कैसे इंडिया में सिर्फ दो स्टेट से गुजरती है, that is Arunachal Pradesh and Assam. उसके बाद में एंटर कर जाती है कहाँ पे, बांग्लादेश। ये चीज आपसे पूछी जा सकती है। अब हम लोग डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज ऑफ BRAHMAPUTRA RIVER. तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हो ये हमारी BRAHMAPUTRA RIVER चल रही है। नामचा बरवा में आते ही हमारी BRAHMAPUTRA RIVER सिंटेक्शियली बैंड हो जाती है, एक सिंटेक्शियल बैंड आता है इस तरीके से, तो हमारी BRAHMAPUTRA RIVER इस तरीके से चलने लग जाती है। अब यहाँ पे जो BRAHMAPUTRA RIVER है इसी को सियांग रिवर भी बोला जाता है जब ये अरुणाचल प्रदेश में एंटर होती है। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सियांग रिवर किसको बोला जाता है, तो BRAHMAPUTRA RIVER को ही सियांग रिवर बोलते हैं जब वो अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है। अरुणाचल प्रदेश में एंटर करने के बाद वो मिलती है दो ट्रिब्यूटरी से, that is Dibang and Lohit, और ये मेजर ट्रिब्यूटरी हैं जिसके बाद BRAHMAPUTRA RIVER अपने ओरिजिनल फॉर्म में आती है। तो दोस्तों इसके बाद थोड़ी सी चर्चा करते हैं दिबांग रिवर के बारे में। दिबांग रिवर ओरिजिनेट होती है अरुणाचल प्रदेश में, या फिर ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि इंडो चाइना बॉर्डर पे कौन सी रिवर ओरिजिनेट होती है, तो दिबांग रिवर उसका जवाब हो सकता है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि दिबांग रिवर के अपर कोर्स में कौन सी हिल्स हैं, तो इसका जवाब हो जाएगा मीशमी हिल्स। तो क्या हो जाएगा, Mishmi hills upper course region में आती है दिबांग रिवर के। यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन पूछता है। अब अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो दिबांग रिवर में ही लोहित रिवर आके मर्ज हो रही है। मैं अगर आपको और थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं तो देखो ये दिबांग रिवर है हमारी और यहाँ पे आके लोहित रिवर मिल रही है इसमें। तो अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं लोहित रिवर के बारे में। जैसा मैंने बताया था दिबांग रिवर जो है वो India that is Arunachal Pradesh में एंटर हो रही थी, स्टार्ट हो रही थी, ओरिजिनेट हो रही थी। वहीं अगर लोहित रिवर की बात करें तो लोहित रिवर ओरिजिनेट होती है तिब्बत रीजन में, ठीक है, ये वहां बिल्कुल छोटे से तिब्बत रीजन में जनरेट ओरिजिन होती है। तिब्बत में इस लोहित रिवर को जायु रिवर भी बोला जाता है, Z A Y U, clear. तो जायु रिवर लोहित रिवर को बोला जाता है कहां पे, तिब्बत में।
तो इस तरीके से दिबांग और लोहित रिवर आके मिलते हैं BRAHMAPUTRA RIVER में, वही BRAHMAPUTRA RIVER जिसको सियांग रिवर भी बोला जाता है जब वो अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है। चलिए इसके बाद जो अगली मेजर ट्रिब्यूटरी है वो है हमारी दिहिंग। अच्छा, मैं आपको ये भी बता दूं कि यहाँ पे हमने लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी का कॉन्सेप्ट ऑलरेडी क्लियर कर लिया है। अगर हमारी नदी ऐसे बह रही है तो इसका लेफ्ट क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट, और राइट क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट। इस कारण से दिबांग, लोहित, दिहिंग, दीखू, इस साइड की जितनी भी हमारी ट्रिब्यूटरीज हैं वो क्या कहलाएंगी, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। मैं उम्मीद करता हूं समझ पा रहे हो। चलिए हम हमारी अगली left bank tributary that is Dihing के बारे में डिस्कस करते हैं। दिहिंग रिवर जो है ये अगेन दो छोटी छोटी नदियों से मिलकर बनी है। हालांकि ये दो छोटी नदियां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी क्योंकि हम पढ़ रहे हैं तो इसको यहीं पे कंप्लीट कर लेते हैं। एक नदी का नाम है नामफुक और दूसरा नामचिक। इन दो नदियों से मिलके हमारी दिहांग रिवर बनती है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि दिहांग रिवर जो है या फिर दिहिंग रिवर, जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करोगे, ये दिहिंग रिवर कौन से हिल से निकलती है। जैसे अभी हमने बात करी थी ना दिबांग के बारे में कि यहाँ पे मिशमी हिल्स आती है, तो दिहिंग रिवर जो है ये ओरिजिनेट होती है फ्रॉम पटकाई हिल्स, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। फिर आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि पटकाई हिल्स जो है ये कौन से हिमालयन रेंजेस का पार्ट है, तो आपको ध्यान रखना है कि ईस्टर्न हिमालयन रेंजेस का पार्ट है पटकाई हिल्स, जहां से हमारी दिहिंग या दिहांग रिवर निकलती है और फाइनली मर्ज किसमें हो जाती है, BRAHMAPUTRA में। उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे हो। यहाँ पे एक क्वेश्चन और भी आपको पता होना चाहिए कि पटकाई हिल्स से चलते हुए उसके कोर्स में जो ये दिहिंग रिवर है ये ऑक्सबो लेक्स को क्रिएट करती है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ऑक्सबो लेक्स का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि किस तरीके से जब कोई रिवर ऐसे मिएंडरिंग करती है तो फाइनली ऑक्सबो लेक्स क्रिएट हो जाता है कुछ टाइम बाद। ये कॉन्सेप्ट है जो हम पढ़ते हैं, मैंने आपको बताया भी है। तो दिहिंग रिवर ऑक्सबो लेक्स को क्रिएट करती है और असम प्लेन्स में जाके, ध्यान से अगर आप देखोगे, ये भी पूछा जा सकता है आपसे, इन तीनों ही रिवर दिबांग, लोहित और दिहिंग के बारे में कि ये कौन सी स्टेट में जाके BRAHMAPUTRA से मिलती हैं, तो जवाब क्या हो जाएगा, तीनों ही रिवर BRAHMAPUTRA में असम में मिलती हैं। क्लियर? तो ये कुछ पॉइंट था। इसके बाद में जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी आती है वो है धनसिरी। धनसिरी को अगर आप दोस्तों देखोगे तो इसका कोर्स आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल रहा है, ये यहाँ पे आके मिल रही है। धनसिरी ओरिजिनेट होती है from south west of Nagaland. अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये नागालैंड है, तो साउथ वेस्ट ऑफ नागालैंड से निकल रही है और इसमें फर्दर दो नदियां आके मिल रही हैं। अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो एक का नाम है दोयांग और एक का नाम है चाथे।
इससे मिलके धनसिरी फाइनली BRAHMAPUTRA में एंटर करती है। हालांकि कुछ और भी नदियां हैं दिहिंग और धनसिरी के बीच में, जैसा कि आप देख पा रहे हो दीखू और मेलाक। तो ये दोनों नदियां आप याद रखोगे कि दीखू और मेलाक कहां से ओरिजिनेट होती हैं, नागालैंड से, किसमें जाके मिलती हैं, BRAHMAPUTRA RIVER में। क्लियर। इसके बाद अगर हम थोड़ा सा और आगे चलें तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा अब मेघालय। मेघालय में अगर आप देखोगे तो आपको एक रिवर दिख रही है कोपिली। ठीक है, मैं आपको एक बार जूम आउट कर देता हूं। अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम लोगों ने इतने रीजन को अभी तक कवर कर लिया है। अब हम इस वाले रीजन की बात करने जा रहे हैं। तो देखो यहां से कोपिली निकलती है और दिगारू, दो ट्रिब्यूटरीज निकलती हैं जो यहां पे आके BRAHMAPUTRA में मिलेंगी। मतलब कि मेघालय से निकलती हैं और असम में जाके मिलती हैं, क्योंकि हमारी BRAHMAPUTRA तो सिर्फ दो ही स्टेट में जाती है ना, असम और अरुणाचल प्रदेश, तो इसको भी असम तक जाना पड़ता है। अब कोपिली रिवर जो है ये कहां से ओरिजिनेट होती है, ये आपसे पूछा जा सकता है। ये ओरिजिनेट होती है साइपोंग रिजर्व फॉरेस्ट से। कहां से होती है? Saipung reserve forest, that is in south east of Meghalaya. अब ये जो कोपिली रिवर है अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो ये असम और मेघालय के बीच में बाउंड्री भी क्रिएट करती है। क्लियर हो रही है बात? और फाइनली BRAHMAPUTRA में जाके मिलती है, इस जगह को बोला जाता है कोपिली मुख। कोपिली क्योंकि कोपिली नदी आ रही है और मुख मतलब इसका मुंह है, तो कोपिली मुख रीजन इसको कहा जाता है। तो दोस्तों अभी तक हमने लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज को तो पढ़ लिया, मतलब कि यहां वाली। अब हम BRAHMAPUTRA की राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज को पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहली रिवर अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो सुबेनसिरी रिवर है। इस सुबेनसिरी रिवर के बारे में थोड़ी सी चर्चा करने की कोशिश करते हैं। सुबेनसिरी रिवर मैंने आपको यहां से दिखाई जरूर है, मगर इसका ओरिजिनेशन जो है वो Tibet में ही हो जाता है। क्लियर? तो बहुत ही छोटी छोटी स्मॉल स्ट्रीम से बन के ये सुबेनसिरी नदी बनती है, जो BRAHMAPUTRA RIVER में आके यहां पे मर्ज होती है। सुबेनसिरी रिवर इसलिए इंपॉर्टेंट है because it is the largest tributary of river Brahmaputra. अगर मैं सुबेनसिरी के भी मेन सोर्स की बात करूं कि सुबेनसिरी का ही मेन कोर्स, मेन सोर्स क्या है रिवर का, पानी का, तो वो है सिकुंगचू रिवर। तो Sikungchu is the major source of water for the Subansiri river. और सुबेनसिरी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी किसकी? BRAHMAPUTRA की। सुबेनसिरी इंडिया में कहां से एंटर करती है? ऑफकोर्स अरुणाचल प्रदेश। और अगर कोई पूछे कि कौन से हिल्स से फ्लो करती है तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? Miri hills, M I R I. और फाइनली सुबेनसिरी BRAHMAPUTRA में जाके मिलती है असम में। इस जगह को जहां पे ये मिलती है इसको बोला जाता है जमूरी घाट। क्या बोला जाता है? जमूरी घाट, जहां पे सुबेनसिरी BRAHMAPUTRA RIVER से मिलती है।
इसके बाद अगर हम और आगे चलें हमारी BRAHMAPUTRA RIVER से, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कामेंग रिवर, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर है दोस्तों। कामेंग रिवर तिब्बत में ओरिजिनेट नहीं होती है, ये आपको ध्यान रखना है। तिब्बत रिवर हमारा एक माउंटेन है जिसका नाम है गोरी चेन माउंटेन। इस गोरी चेन माउंटेन जो कि अरुणाचल प्रदेश में है, वहां से इसका ओरिजिनेशन होता है, जो कि इंडो तिब्बतन बॉर्डर पे है। ये कामेंग डिस्ट्रिक्ट से निकलती है अरुणाचल प्रदेश की, इसीलिए इसका नाम कामेंग रिवर रख दिया गया है। और फाइनली जैसा कि आप देख पा रहे हो असम प्लेन्स में एंटर करती है और BRAHMAPUTRA RIVER को ज्वाइन कर लेती है। अब जो कामेंग रिवर है दो इंपॉर्टेंट प्रोटेक्टेड एरियाज से गुजरती है। पहला है सेसा या फिर eagle nest sanctuary on its west, और दूसरा है पक्के टाइगर रिजर्व उसके ईस्ट में। ये दोनों ही चीजें आपको ध्यान रखनी है, यूपीएससी पूछता है। और आगे बढ़े अगर हम BRAHMAPUTRA RIVER के साथ में, तो आप देख सकते हो कि अगली मेजर ट्रिब्यूटरी जो है वो मानस है। बेकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मगर फिर भी आपको ध्यान रखना है कि बेकी जो है, जैसा आप देख पा रहे हो कहां से होके आ रही है ये, भूटान। तो हम लोग जो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं सिर्फ उसी को पढ़ रहे हैं, तो हम पढ़ेंगे अब मानस रिवर के बारे में। मानस रिवर एक ट्रांस हिमालयन रिवर है जो कि अगेन तिब्बत से ओरिजिनेट होती है, न कि भूटान। ठीक है, तो ये सोर्स क्या है मानस का, तिब्बत। वैसे ही बेकी का भी क्या है, तिब्बत। ठीक है, तो तिब्बत से फ्लो होते हुए फॉर अराउंड 24 किलोमीटर वो एंटर कर जाती है भूटान में। भूटान के बाद वो आ जाती है इंडिया में, जहां पे वो BRAHMAPUTRA RIVER से आके मिल जाती है। अब आपको ध्यान ये रखना है कि जिस तरीके से सुबनसिरी लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी है BRAHMAPUTRA RIVER की, बिल्कुल उसी तरीके से मानस रिवर जो है ये लार्जेस्ट river system है भूटान का। भूटान में बहुत बड़ा वाटर का सोर्स मानस रिवर है। इसके बाद मानस रिवर दो इंपॉर्टेंट प्रोटेक्टेड एरियाज से होके गुजरती है। जैसे अभी हमने कामेंग के बारे में देखा था, कामेंग में हमने देखा था पक्के टाइगर रिजर्व, वैसे ही मानस रिवर जाती है रॉयल मानस नेशनल पार्क, तो मानस नेशनल पार्क और Manas wild life sanctuary. Clear, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद में अगली important tributary right bank Sankosh river. Sankosh river Bhutan के नर्दन पार्ट से ओरिजिनेट होती है। ये भी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जैसा मैंने बताया BRAHMAPUTRA RIVER की, हिल से होके गुजरती है, बहुत ही स्टीप स्लोप से होते हुए, और फाइनली BRAHMAPUTRA RIVER में आके मिलती है असम स्टेट में। संकोश रिवर अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो बॉर्डर क्रिएट कर रही है between Assam and West Bengal. ये जो रीजन आप देख पा रहे हो ना, ये असम और वेस्ट बंगाल की बाउंड्री है। ये असम है, ये वेस्ट बंगाल है।
इसी के साथ साथ एक चीज और भी ध्यान रखना कि ये बांग्लादेश और इंडिया के बीच में ही बाउंड्री क्रिएट कर रही है, क्योंकि ये बांग्लादेश है और ये हमारा प्यारा भारत। क्लियर? तो इस तरीके से संकोश रिवर के बारे में आप ध्यान रख सकते हो कि it act as a border between Assam and West Bengal and also between the Bangladesh and India. फिर फाइनली हमारी BRAHMAPUTRA RIVER एंटर कर जाती है संकोश रिवर को लेने के बाद as a right bank tributary into Bangladesh. अब बांग्लादेश में आने के बाद अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। इसको अगर ऊपर मैं थोड़ा सा स्ट्रेच करूं तो आपको लगेगा कि ये तो तीस्ता तक आ रही है और यहाँ पे रंगीत लिखा हुआ है। तो चलिए अब हम एक और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी के बारे में पढ़ते हैं हमारे BRAHMAPUTRA RIVER की, जिसका नाम है तीस्ता रिवर, जिसपे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ भी चुका है। बहुत टफ क्वेश्चन बनाया था यूपीएससी ने। ध्यान से देखो दोस्तों, यहाँ पे आपको दिख रही तीस्ता रिवर, यहाँ पे आपको दिख रही Rangit river. Teesta river north Sikkim से ओरिजिनेट होती हुई आपको दिख रही है। तीस्ता रिवर का सोर्स है जेमू ग्लेशियर, ध्यान रहेगा आपको, Zemu, Z E M U, Zemu glacier, जो कि कंचनजंगा रेंजेस में आता है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, तीस्ता रिवर का सोर्स है जेमू ग्लेशियर, जो कंचनजंगा रेंजेस में आता है। ये सिक्किम की लाइफलाइन है। ये दार्जिलिंग हिल्स से डीप जॉर्जेस बनाते हुए आती है, एंटर करती है टाइगर हिल रेंज में, कैलिम्पोंग हिल रेंज में। मैं लिख देता हूं यहाँ पे कैलिम्पोंग हिल रेंज में, और फाइनली ये एंटर कर जाती है हमारी BRAHMAPUTRA RIVER में इन द बांग्लादेश। यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है थोड़ा सा कि तीस्ता रिवर में और भी कुछ नदियां हैं जो आके मिलती हैं, जैसे रंगीत रिवर। अगर आप ध्यान से देख पाओगे तो रंगीत रिवर यहाँ पे आके मिल रही है, इसी के साथ रेंगपो रिवर यहाँ पे आके मिल रही है, क्योंकि यहाँ पे तीन नदियां मिल रही हैं, तीस्ता, रंगीत, रेंगपो, इसको बोला जाता है त्रिवेणी। और फाइनली इस तरीके से हमारा पूरा BRAHMAPUTRA RIVER का लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कंप्लीट होती है। मगर यहाँ पे एक आखिरी चीज बची हुई है जिसको बता के मैं इस लेक्चर को एंड अप करता हूं। ये वाला जो भी पूरा रिवर सिस्टम है इसको मैंने एक्सप्लेन नहीं किया है। वो ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां से आती है हमारी एक बहुत प्रोमिनेंट रिवर, that is मेघना रिवर। मेघना रिवर बहुत अलग-अलग नदियों से मिलकर बनी है। तो अब मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूं कि ये वाला जो पूरा रीजन है इसमें कौन-कौन सी नदियां हैं और कैसे मेघना रिवर बनती है। तो चलो अब हम लोग शुरू करते हैं हमारे मणिपुर से। जैसा कि आप जानते हो ये नागालैंड है, ये मणिपुर है और ये मिजोरम और ये त्रिपुरा। इन स्टेट्स को अभी तक हमने कवर नहीं किया है। तो सबसे पहले देखने की कोशिश करते हैं हम लोग मणिपुर को। मणिपुर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिवर जिसका नाम है बराक रिवर। बराक रिवर जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे आती है और नागालैंड और मणिपुर के बीच में बाउंड्री से क्रिएट करती है। इसके बाद में मूव करती है इस तरीके से, और मैं थोड़ा सा और जूम करूं तो यहाँ पे तिपाई मुख नाम की जगह पे आके इसमें एक नदी मिलती है, इसका नाम है तुईवाई। तो तुईवाई और जैसा मैंने बताया बराक रिवर कहाँ पे आके मिल रहे हैं, तिपाई मुख पे। यहां से फिर से नॉर्दर्न मूव करने लग जाती है हमारी बराक रिवर और वापस से बाउंड्री क्रिएट करने लग जाती है। इस बार दूसरा, इस बार अगर आप देखोगे तो ये असम है इस साइड, और इस साइड क्या है हमारा मणिपुर, तो असम और मणिपुर की बाउंड्री क्रिएट करती है। फिर पूरी असम में चली जाती है। असम में जाने के बाद में ये बन जाती है मेघना रिवर, और मेघना रिवर कहाँ पे मर्ज हो जाती है एज अ ट्रिब्यूटरी बांग्लादेश में। ये आपको ध्यान रखना था। तो चलिए दोस्तों, आपको एक बार फिर से मैप दिखा दिया जाए जो हम डिस्कस करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोगों ने अभी तक जो BRAHMAPUtra RIVER का मेजर पार्ट होता है उसको हमने पूरा कवर कर लिया है। अब हम लोग बात करने की कोशिश करने वाले हैं बराक रिवर के और जो छोटी-छोटी नदियां हैं उससे। तो जैसा कि हम लोग बराक रिवर को भी देख चुके हैं, मैं आपको बता चुका हूं ये बराक रिवर का फ्लो है, यहाँ से ऐसे टर्न लेती है और फाइनली बांग्लादेश में जाके मेघना बन के BRAHMAPUTRA में मर्ज हो जाती है। अब हम लोग थोड़ी और छोटी-छोटी नदियों के बारे में बात करने की कोशिश करते हैं। अगर बराक रिवर के नीचे देखें तो दो नदियां दिख रही होंगी, एक तो इम्फाल और एक इरिल। ये इम्फाल और इरिल दो तरीके से आप समझ सकते हो कि इम्फाल और इरिल यहाँ पे मिलती है और यहाँ से मणिपुर रिवर में जाके मर्ज हो जाती है। या इसको आप दूसरी तरीके से समझ सकते हो कि मणिपुर रिवर ये जो पॉइंट है यहाँ से ऐसे चलना शुरू होती है और ये जो इम्फाल रिवर है ये इसका सदर्न एक्सटेंशन है। तो आप जैसा याद रखना चाहो, आपको तो याद रखना है, तो मैं आसान तौर पे ऐसे याद रखता हूं, इम्फाल इरिल मिली यहाँ पे, आगे चली मिली मणिपुर रिवर से, और मणिपुर रिवर आगे चली और मिली चिंडविन रिवर से। ये चिंडविन रिवर जो है ये म्यांमार का पार्ट है या फिर म्यांमार में फ्लो होती है। इस तरीके से मैं याद रखता हूँ। एक और बहुत छोटी नदी आपको यहाँ पे दिख रही होगी बाय द नेम नंबुल। ये नंबुल का जो कोर्स है वो सिर्फ इतना सा है। इस नंबुल को आप याद रख सकते हो तुवाई, यही तुवाई मिलती है किसमें, बराक रिवर में, ये वाली हमारी बराक एट अ पॉइंट तिपाई मुख। तो इस तरीके से आप इनको मार्क कर सकते हो। चलिए हम लोग चलते हैं हमारी अगली स्टेट पे, डेट इज मिजोरम। अब मिजोरम में सबसे पहली नदी जो सबसे आसान है वो है सोनाई रिवर। अगर मैं इसको और थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं आपको तो बहुत ही आसान से आप याद रख सकते हो सोनाई रिवर कहाँ पे जा रही है, हमारी बराक रिवर में। और बराक रिवर फाइनली यहाँ पे जाके क्या बन जाती है, ये तो हम जानते ही हैं, ये बन जाती है हमारी मेघना रिवर। क्लियर। तो सोनाई गई बराक में, बराक गई बांग्लादेश में, वहां बन गई मेघना। इसी के बाद मिजोरम में कुछ और भी नदियां हैं जिनको आप याद रख सकते हो, जैसे यहां पे अगर आप देख पा रहे हो तो एक तुईचोंग लिखा हुआ है। ये तुईचोंग कर्नाफुली में मिलती है और फाइनली बे ऑफ बंगाल में ड्रेन आउट हो जाती है। तो तुईचोंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नदी तो नहीं है, मगर फिर भी आपको ये पता होना चाहिए। तुईचोंग के बाद में एक बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है त्लोंग। इसको लॉन्ग भी पढ़ सकते हो आप, त्लोंग भी पढ़ सकते हो, टी साइलेंट होता है वैसे इसमें। अगर आप ध्यान से देखोगे इस रिवर के कोर्स को तो अब इसमें आप देख सकते हो ये आपकी है लॉन्ग। ये लॉन्ग जो है ये ऐसे बह रही है और ये भी हमारी बराक रिवर में मर्ज हो रही है और फाइनली वापस बराक रिवर मेघना बन रही है। इस लॉन्ग रिवर में एक और रिवर जाती है जिसका नाम है टूट। तो टूट, त्लांग, बराक। इसके बाद एक और बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, इसका नाम है तियाऊ। ये तियाऊ और कालादान रिवर, ये कालादान रिवर है म्यांमार की, ये मिलती हैं मिजोरम में और मिजोरम से फ्लो होते हुए ये गिर जाती है सीधे बे ऑफ बंगाल में। तो ये रिवर्स थी मिजोरम की। अब चलते हैं अगली स्टेट पे, डेट इज त्रिपुरा। त्रिपुरा में सबसे आसान नदी जो है उसका नाम है मनु और खोवाई। ऐसा क्यों बोला मैंने, इसको बताने के पहले एक और नदी देखो यहाँ पे, कुशियारा। इस कुशियारा को अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो ये हमारे असम से निकल रही है। यहां से ये कुशियारा नदी असम से निकलते हुए किसमें मर्ज हो रही है, मेघना में, या बराक समझ लो। ये कुशियारा नदी में हमारी खोवाई और मनु रिवर मर्ज हो रही है। इसी के साथ मेघना में एक और river Titas as a tributary merge होती है। इस टिटास में त्रिपुरा से निकलने वाली एक नदी सुमली मर्ज होती है, इसको आप याद रख सकते हो। एक और बहुत इंपॉर्टेंट रिवर, जैसे कि हमने गंगा रिवर सिस्टम में गोमती पढ़ते हैं ट्रिब्यूटरी, तो ये जो गोमती है यहाँ पे त्रिपुरा में एक गोमती रिवर है जो मेघना में जाके मिलती है। और फाइनली त्रिपुरा से एक फेनी रिवर निकलती है जो सीधे बे ऑफ बंगाल में जाके गिरती है। क्लियर? तो फेनी रिवर बहुत इंपॉर्टेंट है त्रिपुरा की, इसको आप ध्यान रख सकते हैं। तो दोस्तों this is it about north east rivers. मैं उम्मीद करता हूं कि मैं आपको बहुत सारी चीजें बहुत शॉर्ट और क्रिस्प मैनर में समझा पाया हूं। अगर हाँ तो कमेंट में जरूर बताइएगा। Also share with your friends, might they also need and like if you share with them. Stay tuned with me for the future lectures. Keep shining. Have a good day.